तो सबसे पहले राजीब का रुक कर लेते हैं और फिर महमानों का रुक करेंगे राजीब कल ही आपने Breaking with Agenda में बता दिया था मैंने सुना आपको आपने कहा कि राहुल गांधी के राइवरेली से नॉमिनेशन फाइल करने को लेकर एक बहुत बड़ा मुद्दा बनाएगी वीजेपी और वो बन गया है तमाम उनके नेता खुद प्रधान मंत्री स्मृति रानी हमला वर है लेकिन राजीब ये पहली दफा तो नहीं हुआ है कि राहुल गांधी दोड सीचते ताल ठोक रहे हैं देखिए विपनेश पहली बात तो ये है कि ब्रेकिंग वीजेड़ना में आप बहुत दिनों के बाद आ जाएं आपका स्वागत है और दूसरी बात जो आपने कहा कि राहुल गांधी पर इतना वितंडा क्यों खड़ा करा जा रहा है राहुल गांधी पूरे देश को जोडने के लिए नफरत की और महबत की दुकान खोलने के लिए पूरे देश में सड़क पर और संसद में प्रदान मुंतीर नरिद मुदी के खिलाफ संगश कर रहे है राहुल गांधी ने अपनी सियासी पारी की शुरुवात अमेठी से की थी और लगातार अमेठी के लोगों ने उन्हें तीन बार प्यार दिया राहुल गांधी 2019 का चुनाओ 55-57 वुटों से हार गे इस मृति इरानी से और उसके बाद उन्होंने उस सीट से चुनाओ न लड़कर दूसरी सीट से राइवरेली से लड़ने का फैसला किया तो निश्चित तोर पर ये सवाल उठाया जाएगा कि जहां से आप 15 बार लगातार सांसद रहे हैं आपके पिता लगातार सांसद रहे हैं आपकी मा भी वहाँ से सांसद रहीं तो वो सीट इस मृति इरानी से हारने के बाद आपने छोड़ दी इसका मतलब कि आप अमिठी में डर गए ये सामान इसी बात है और सामान तोर पर इसे कहा जाएगा कल भी ये मैंने बात कही कि अब से लेके आखरी चरड तक सारे बारती जिनता पार्टी के चोटे से और बड़े नेता ये बात कहते रहेंगे कि राहुल गांदी अमिठी में स्मृती इरानी से डर गए और ये जाहिर सी बात है सवाल ये उठता है कि और जहाद तक चुनाव लड़ने की बात है दो बात है अमिठी हार करके छोड़ना दूसरी बात है अमिठी जीत करके छोड़ना दूसरी बात है अगर ये तर्क दिया जाता है कि राहूल गांदी शायद अमेठी रीटेन नहीं करना चाहते थे इसलिए उन्हें उन्हें चुनाव नहीं लड़ा तो पहले उन्हें चुनाव लड़ लेना चाहिए था जीतने के बाद फैसला होता कि कौन सी सीट वो रखेंगे कौन सी सीट छ है कि जीत का अंतर बड़े कम जादा हो लेकि राहूल गांदी वाइनाट से चुनाव जीती जाएंगे तो अगर ऐसी इस्तिती है तो फिर राहूल गांदी को दूसी सीट पर लड़ने की भी जरूरत नहीं थी फिर राइबरेली अगर अमीठी नहीं लड़े तो राइबरे को को भी फैक्ट फीगर के बाद साथ मैं चीज़ें को बताता हूँ देखिए यह आजादी के बाद जब पहला लोकसवा का चुनाव हुआ था फिरोज गांदी जो इंडरा गांदी के पती ते राहूल गांदी के दादा थे वो अगर आप किताबों में जाएं देखने का तो उनकी इलाबात से लोकसवा लडने की बहुत इच्छा थी लेकिन उस वक्त नेरु जी के करीबी और गांदी परिवार के करीबी रफी अमद किद्वई एक निता था जिन्होंने फिरोज गांदी से कहा कि आपको राइबरेली से चुनाव लडना चाहिए और उन्ही के आगरे पर फिरोज गांदी यहाँ से चुनाव लडने आए जब पहला चुनाव फिरोज गांदी लड रहे थे तो बतोर पत्नी इंदिरा जी ने पैदल यातराई राइबरेली के गाओं में की थी और यहाँ के लोगों से एक कनेक्ट बना था उन्नीस सो पावन और सप्ता उन्नीस सो असी का जो शुटाव हुआ था एमेरजनसी के बाद तो उसके बाद असी में जब वो चुनाव लड़ी तो दो सीटों से लड़ी मेधक में और राइबरेली में और उन्नोंने राइबरेली को छोड़ दिया उसके बाद फिर दूसे लोग गांदी परिवार के कर यह लोग जितते रहे दो बार बीजेपी जब गांधी फैमिली या नहीं लड़ी तो दो बार ऐसा हुआ चान्वे और अंठान्वे में कि बीजेपी राइबरेली की सीट जीतने में काम्याब होई लेकिन जब से सोनिया गांधी आई बीस साल से वो यहाँ पर सांसद है लगातार राइबरेली ने उनको चुना है अगर आप देखे तो दो हजार चौदर में और दो हजार उननिस में प्रधान मंतिर नरिद मोदी की प्रचंड लहर के बावजूद सारे तीन लाख वोटों से राइबरेली में जबकि पूरे दे चौदर में जिताया और एक लाख सब्तर हजार वोटों से दो हजार उननिस मिलना है अब बताइए अमेठी में गांदी परिवार उननिस सो असी में गया था तो विरासत के तोर पर अगर सीट को चुनना होगा तो निश्चित तोर पर राइबरेली भावनात्मक रूप से प्रतिष्ठा की दिश्टी से क्योंकि गांदी विरासत की दिश्टी से देखा जाए तो अगर राहूल गांदी को अकेले ही चुनाओ अमेठी राइबरेली में से किसी एक में लड़ना था तो उनको राइबरेली उनकी पसंद होना भी था क्योंकि सोनिया गांदी ने एले से पहले एक भावनात्मक पत्र लिखा था कि हमारा और आपका परिवार करिश्टा रहेगा अमीथी आप कॉंग्रेस पार्टी की रड़नीती यह है अमीथी अभी कल का वो भाशर शायद आपने सुना हो या बहुत लोगों ने न सुना हो प्रियंका गांधी वहाँ जब रैल केल शर्मा के लिए अमेठी से लड़ेंगी और मैं आपको बता रहा हूं कि गांधी परिवार ने अमेठी को अपने प्रतिष्ठा का प्रस्ण बनाया है और केल शर्मा के स्थाक वो पूरी तोर पर कोशिश करेंगे और अमेठी और राय भरेली इस देश में चुनाओं में ये दोनों सीटों पर आकरसर का केंद रहेगा ये उसका दूसरा पहलो है बयान से साफ तर पर दिखाई दे रहा है कि हम दोनों सीट पर हमारे कारिकरता जी जान लगा देंगे राहूल गांधी को जिताने के लिए तो एक निव एनरजी में देख रही हूँ और बाकी प्रदेश में बिहार की बात करूँ तो आजेडी की साथ हैं वहाँ कैसा असर दिखाई देगा कितनी मजबूती मिलेगी देखें आपने रायबरेली अमेठी के बात किये तो मैं आपको इंटरिस्टिंग फैक्ट एक और बता दे रहा हूँ दिनेश प्रताप सिंग जो भारती जनता पार्टी से चुनाओ लड़ रहे हैं वो समाजवादी पार्टी से ही उन्होंने अपने करियर की शुरुआत की थी वो बस्पा में भी रहे हैं और जब पूरे बस्पा में उत्रप्रदेश में सरकार बन गई थी तो चुनाओ हार गए थे और उसके बाद वो कॉंग्रेस पार्टी में आए वो MLC का चुनाओ लगातार जीते रहें जनता द्वारा हुए चुनाओ में दिनेश्परताप सिंग चुनाओ नहीं जीते हैं लेकिन यहां की एक मजबूत हैसियत है इतने लंबे समझ से MLC है और एक समय गांधी परिवार के बहुत करीबी थी उत्तर प्रदेश में जब बीजेपी की सरकार आई उसके बाद इसी किशियोरी लाल इनी किशियोरी लाल सर्मा जो अमेठी से चुनाओ लड़ रहे हैं इनसे दिनेश प्रताफ सिंग की टकरहाट हुई और इसके बाद उनका कॉंग्रेस से निकलने और भाजपा में जाने का हुआ आज वो मंत्री भी हैं, MLC में हैं, बहुत मजबूत और ताकतवर आदमी है बारतिय जंता पार्टी के इस्थानी कंडिडेट के तौर पर दिनेश प्रताफ सिंग को यहां कंडिडेट मिला है और वो हर तरस से सक्चम बिखती है लेकिन बात यही है कि अभी चुनाओ जो पिछला भी उन्होंने लड़ाता एक लाख सतर हजार के वोटों से कभी कभी हाद अब समाजवादी पार्टी के साथ जो बात है कि अमेटी और राय बरेली में मुलाइम सिंग यादों ने कभी सोनिया गांदी और राउल गांदी के खिलाफ कंडिडेट नहीं किया वेसे मुलाइम सिंग तो बड़े दिल के आदमी थे जब राजना सिंग आज अबास अलर रहे थे तो उनके खिलाब भी कंडिडेट नहीं दिया तो कंडिडेट दिया नहीं तो लोग सबा में समाजवादी पार्टी का और इस इलेक्शन का दूसरा मोड रहता है और विदान सबा में दूसरा विदान सबा में कॉंगरस साफ हो जाती है समाजवादी पार्टी का इन दोनों जिलों में दबदबा रहता हला कि उनके कुछ जो नेता प्रमुक चेहरे थे ते वो पाला बदल चुके अमीथी राय बरेली के माहौल से पूरे उत्तर प्रदेश के माहौल को मैं मानता हूँ कि जोड़ना ठीक नहीं होगा क्योंकि पिछले 25-30 वर्षों से प्रदेश में कॉंग्रेस की क्या इस्तिति आपको पते ही है लेकिन अमीथी और राय बरेली ने कभी गांधी परिवार को छोड़ा नहीं अमीथी को पिछली बार को अगर देखा जा उसको छोड़ कर ठीक है राजीव आप हमारे साथ बने रहें आगे भी आपसे समझेंगे बार